हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको जन्मभूमि कविता का सारांश समझा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। जन्मभूमि कविता, जिसके कवि सुमित्रानंदन पंत जी है। जन्मभूमि का अर्थ होता है वह धरती जिस पर हम जन्म लेते हैं। हम सभी ने भारत देश में जन्म लिया है तो हमारी जन्मभूमि भारत भूमि है, मतलब भारत देश है। इस कविता में जन्मभूमि को स्वर्ग से भी अधिक महान बताया है, स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ बताया है। क्यों बताया है? क्योंकि स्वर्ग की सिर्फ कल्पना की जा सकती है, स्वर्ग को किसी ने देखा नहीं है, लेकिन हमारी जो जन्मभूमि है वो हमारा पालन पोषण करती है। इस पर हम अपना पूरा जीवन व्यतीत करते हैं, पूरी लाइफ इसमें स्पेंड करते हैं, इसीलिए। अब इसका सारांश देखिए। कवि भारत भूमि की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि जिस धरती पर हमने जन्म लिया है वह हमारी जन्मभूमि भारत माता हमें प्रिय है। वह हमेशा स्वर्ग से भी अधिक महान है। इसका मस्तक हिमालय पर्वत है जो भारत का गौरव बढ़ा रहा है। इसकी भूमि हरी भरी है। फसलों के पक जाने पर वह सोने के समान दिखाई देती है। गंगा यमुना का जल प्रकाश से गुथा हुआ है। ये नदियाँ सभी के हृदय में बसती है। कहने का भाव यह है कि कि गंगा और यमुना नदी के किनारे बसे शहरों में विकास और उन्नति का प्रकाश फैल रहा है। कवि भारत भूमि का गुणगान करते हुए कहते हैं कि हमारी जन्मभूमि की महिमा निराली है। यहाँ शांति निकेतन जैसा तपोवन है जहाँ ऋषि मुनि ध्यानमग्न होते हैं। वे ज्ञान रूपी आकाश में भ्रमण करते हैं। यहाँ हमेशा सत्य की ही बात होती है। भारतवर्ष ने सत्य और अहिंसा के सिद्धांत को अपनाया है। कवि कहते हैं कि आज पूरे विश्व के लोगों का जीवन युद्ध के कारण जर्जर हो चुका है। हमारा देश मानव जाति को युद्ध से छुटकारा दिलाने के लिए फिर से मंत्रोच्चारण कर पूरे विश्व में शांति का प्रचार करेगा। हमारा देश भाईचारे का संदेश फैला रहा है और वह सभी लोगों को एक साथ मिलजुल कर रहने की भावना का प्रचारक बन गया है। उसके मुख पर आत्मविश्वास की चमक है। कवि कहते हैं कि हमारी प्रिय जन्मभूमि भारत माता स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ है। आशा करती हूँ कि आपको कविता का सारांश समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।